नमस्कार दोस्तों, मैं rohansharma स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish & Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहां पर बात करने वाले हैं फिफ्थ ऑफ मई 2023 के बारे में। 5 मई 2023 का ये दिन आप सभी के लिए कैसा जाने वाला है, कौन सी वैदिक रेमेडीज आज के दिन में आप सभी को करनी है, क्या रहेगा आज का वास्तु का उपाय, क्या है आज का एंजल नंबर और आज का अफर्मेशन, कौन सा है गोल्डन विश टाइम और कौन से समय से पूरी तरह से बचना है, सारी जानकारी मिलेगी आपको इस वीडियो में। अंत तक देखिएगा ताकि कोई भी चीज आपसे मिस ना हो जाए। देखिए, आज का ये जो दिन है ये अपने आप में बहुत ही ज़्यादा विशेष और बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि आज के दिन में पूर्णिमा का दिन है सबसे पहले तो, और बुद्ध पूर्णिमा का दिन यहाँ पर बनता है जो कि बहुत ही ज़्यादा शुभ संयोगों के साथ यहाँ पर बन रहा है। साथ ही साथ आज के दिन में चंद्र ग्रहण भी है, इसी वजह से यहाँ पर कुछ चीज़ें बहुत अच्छी और कुछ चीज़ें बहुत ज़्यादा खराब दिखाई देती हैं और इस वजह से इस दिन का महत्व अपने आप में काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। सबसे पहले आप सभी को इस दिन में अपने आप को बैलेंस करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। जल्दबाजी में कोई भी काम ना करें, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। जितना जल्दबाजी में काम करेंगे उतना ही ज़्यादा आपको परेशानियां देखने को मिलेंगी, इसीलिए पेशेंस रखना इस दिन में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। पेशेंस रखने के साथ साथ ही अपनी वाणी पर नियंत्रण रखना, अपनी वाणी को मधुर रखना और कटु शब्दों का प्रयोग ना करना, इस बात का भी बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। अगर आप सभी ये चीज़ें करेंगे तो डेफिनेटली चीज़ें आपके लिए बेहतर होती जाएंगी और आप अपने आप में काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव महसूस करते हुए नजर आएंगे। इसी के साथ साथ यहाँ पर देखा जाए तो दिन में काफ़ी ज़्यादा अच्छे योग भी यहाँ पर बने हुए हैं। सिद्धि योग जिसको हम कहते हैं वो यहाँ पर बना हुआ है, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, जिससे कि हम सभी की पूजा अर्चना का फ़ायदा अच्छे से मिल जाएगा और काफ़ी अच्छे लेवल पे हम सभी अपने आप को स्वस्थ और सुखी महसूस कर पाएंगे। इस तरह के योग यहाँ पर बनते हैं। देखिए, अच्छी चीज़ क्या है कि ग्रहण जो है वो रात को है और दिन भर में हम आराम से पूजा पाठ करके अपने आप को पूरी तरह से पॉजिटिव कर सकते हैं, ताकि ग्रहण की जो नेगेटिव एनर्जी है वो हम तक ना पहुंचे और हम सभी एक अच्छे लेवल पे अपने आप को स्टेबल करते हुए नजर आएं। तो इसीलिए इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा कि ये जो समय है ये आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। ये जो दिन है ये दिन आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। और एक और विशेष बात आपको यहाँ पर बता देता हूँ कि इस दिन में नक्षत्रों का संयोग भी बहुत ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि दिन की जब शुरुआत रहेगी तो स्वाति नक्षत्र के साथ दिन की शुरुआत होगी और दिन का जो अंत होगा वो विशाखा नक्षत्र के साथ दिन का अंत होगा। इस वजह से इस दिन में जो बैलेंसिंग ऑफ द नक्षत्र है वो भी काफी ज्यादा अच्छा दिखाई देता है और इसी वजह से ये दिन अपने आप में और भी ज्यादा पॉजिटिव एनवायरनमेंट क्रिएट करता हुआ नजर आता है।
आज के दिन में कौन सा है वो शुभ समय जो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा और कौन सा है वो समय जो आपको पूरी तरह से अवॉइड करना है, वो आप नोट कर लीजिए। देखिए, शुभ समय की जब हम यहाँ पर बात करते हैं तो शुभ समय आपका जो रहेगा वो रहेगा आपका बारह बजकर पंद्रह मिनट से लेकर के एक बजे तक का समय काफी ज्यादा शुभ समय है। इस समय के दौरान में अगर आप कोई भी कार्य कर लेते हैं तो वो आपके लिए काफी ज्यादा अच्छा रहेगा। और खराब समय की अगर हम यहाँ पर बात करें तो ग्यारह बजकर तीस मिनट से लेकर के बारह बजे तक का जो समय है ये थोड़ा सा कहीं ना कहीं नेगेटिव समय है। इस समय को आपको पूरी तरह से अवॉइड करना है, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। आधे घंटे का समय निकाल दें, इसके अलावा पूरा दिन आपका बैलेंस्ड है, nothing negative in the day, और बहुत ज्यादा अच्छे रिजल्ट यहां पर आपको देखने को मिलेंगे। अब क्योंकि बुद्ध पूर्णिमा भी है और साथ ही साथ ग्रहण का संयोग भी है, तो कौन सी वैदिक रेमेडीज यहां पर कर ली जाए जिससे कि दिन और भी ज्यादा बैलेंस हो जाए। रेमेडीज के तौर पे सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट रेमेडी आपको करनी है आज के दिन में, वो मैं आपको बता देता हूं, नोट कर लीजिएगा प्लीज। देखिए, अगर हम सभी बहुत ज्यादा मेहनत करते हैं अपनी लाइफ में, बहुत ज्यादा परिश्रम करते हैं अपनी लाइफ में, बट फिर भी हमें उतने अच्छे रिजल्ट नहीं मिल पाते, तो हम सभी को क्या करना है, आज के दिन में अपने घर के मंदिर में एक घी का दिया प्रज्वलित करिएगा और उस घी के दिए में आप एक लौंग डाल दीजिएगा और उसके बाद भगवान से प्रार्थना करिएगा कि आपकी जो मेहनत है उसका फल आपको पूरी तरह से मिले। ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहेगा एंड डेफिनेटली ये उपाय आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छे रिजल्ट देता हुआ नजर आएगा। इसी के साथ साथ अगर आपका पैसा आपको नहीं मिल पा रहा, बकाया पैसा आप तक पहुंच नहीं पा रहा, या फिर कर्ज में आप डूबते चले जा रहे हैं, या फिर परिश्रम से आप कमा नहीं पा रहे, पैसों की तंगी बढ़ती जा रही है, तो आपको कौन सा उपाय करना है ये भी आप नोट कर लीजिएगा प्लीज। आप सभी को क्या करना है, आज अपने वॉलेट में एक लौंग जरूर रखिएगा और उसके ऊपर थोड़ा सा इत्र छिड़क दीजिएगा और उसके बाद आप उसे अपने पॉकेट में रख दीजिएगा। फिर दिन भर जहां जहां से भी पैसा लाना है, पैसा आना है, पैसा निकालना है, उसके बारे में सोचते चलिएगा, आपको बहुत अच्छे परिणाम देखने को मिलेंगे और काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव रिजल्ट्स आपको देखने को मिल जाएंगे। तो छोटा सा उपाय है बट बहुत कारगर है और आपके लिए नए रास्ते खोलने का काम ज़रूर करेगा। आज के दिन में आप सभी को कौन सा एंजल नंबर और अफर्मेशन काम में लेना है ये भी आप नोट कर लीजिएगा प्लीज, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा अच्छा होने वाला है आज के दिन में। आज का जो एंजल नंबर रहेगा ये आपका रहेगा फाइव वन फाइव फाइव। बहुत इंपॉर्टेंट नंबर है, बहुत पॉजिटिव नंबर है और ये नंबर आज के दिन में आप सभी के नए कामों को अप्रिशिएट करता हुआ नजर आएगा, नए कामों के लिए रास्ते खोलता हुआ नजर आएगा, परेशानियों को दूर करने का काम करेगा और कॉन्फिडेंस लेवल आपको अच्छा देने में मदद करेगा। सो ये आपके लिए काफी ज्यादा जरूरी है। आज क्या करिएगा, लाल कलर के पेन से इसको अपने हाथ पर लिख दीजिएगा और इसके बाद दिन में तीन से चार बार इस नंबर को देखते रहिएगा और रिकॉल करिएगा, ये आपके लिए काफी ज्यादा अच्छा रहेगा।
आज के दिन में जो अफर्मेशन है ये भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा खास है, तो डेफिनेटली आपको फायदा मिलेगा। नोट कर लीजिएगा प्लीज़ आज का affirmation, today is an opportunity to grow and learn. मतलब कि आज का दिन जो है ये सीखने का और आगे बढ़ने का दिन है, ये आपको बोलना है। Today is an opportunity to grow and learn, and definitely आप सीखेंगे और आगे बढ़ते हुए नजर आएंगे और अपने कामों को और आसान बनाते हुए नजर आएंगे। आज के दिन में अगर आपका जन्मदिन है, आपकी एनिवर्सरी है, आपके जीवन का कोई भी विशेष महत्वपूर्ण दिन है, आप सभी को मेरी ओर से हार्दिक शुभकामनाएं। आने वाला साल आप सभी के लिए थोड़ा सा संघर्ष लेकर के आ रहा है, थोड़ा सा चैलेंजेस लेकर के आ रहा है, बट डेफिनेटली यहाँ पर आपको फायदा मिल जाएगा। आपको सेहत का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। अगर आप छोटे हैं और आपका जन्मदिन है तो आपको सेहत का ज़्यादा ध्यान रखना है, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। रिलेशनशिप को बैलेंस करके चलना है, कहीं ना कहीं लड़ाई झगड़े हो सकते हैं, आर्ग्यूमेंट्स हो सकते हैं, मैरिड रिलेशनशिप में प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, तो उसको आपको बैलेंस करके चलने की ज़रूरत है, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। ट्रैवल के लिए बहुत अच्छा समय रहेगा, विदेश यात्राओं के लिए बहुत अच्छा समय रहेगा। तो ये साल आपके लिए कुछ अच्छी चीज़ें और कुछ चैलेंजिंग चीज़ें लेकर के आता हुआ नजर आता है। उम्मीद करूंगा कि आप इस साल को अच्छे से निकालने का प्रयास ज़रूर करेंगे। अब चलिए बात कर लेते हैं कौन सी राशि, कौन सा नंबर और कौन सा अल्फाबेट आज के दिन में रहेगा फायदे में। राशियों में यहां पर बात कर ली जाए तो राशियों में मेष राशि, कर्क राशि, सिंह राशि, कन्या राशि, धनु राशि और कुंभ राशि के लिए काफी ज्यादा अच्छा समय है। नंबर्स में बात कर लें, नंबर एक, नंबर पांच, नंबर छह और नंबर सात के लिए काफी शानदार समय दिखाई देता है। अल्फाबेट्स में यहां पर देख लिया जाए तो अल्फाबेट्स में A, C, D, H, J, M, P, R, V और जेड, आप सभी के लिए आज का दिन काफी शानदार दिखाई देता है। अब चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पर आज के वास्तु के उपाय के बारे में। कौन सा है आज का वास्तु का उपाय जिसको करने से आप अपने इस दिन को और भी ज़्यादा शानदार बना सकते हैं। देखिए, वैसे तो हम घर में कई सारी चीज़ें करते हैं और मैं रोज़ आपको कुछ न कुछ बताता हूं जो कि आपके लिए फ़ायदेमंद रहता है, बट क्योंकि आज ग्रहण भी है और क्योंकि आज बुद्ध पूर्णिमा भी है तो कुछ विशेष कर लिया जाए तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। सो, जब आप शाम के समय में अपने घर में पूजा करते हैं, अर्चना करते हैं, तब आप एक खुशबूदार अगरबत्ती अगर अपने घर में लगा दें या धूप बत्ती अपने घर में लगा दें या फिर कुछ कैंडल्स आती हैं वो जला दें तो वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। नहीं तो आप सभी को क्या करना है, रूम स्प्रे आता है, फ्रेगनेंस आती हैं जो आप अपने रूम में, पूरे घर में महका दें थोड़ा सा, तो आप सभी के लिए अच्छा रहेगा। मतलब कि शाम के समय में रूम आपका महकना चाहिए, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। इसके अलावा यहाँ पर देखा जाए तो आप सभी को क्या करना है, एक और चीज़ जो आप सभी को करनी है, आप सभी परिवार के सारे सदस्य जो रहेंगे, कोशिश करिएगा कि आज थोड़ा सा खाना जल्दी खा लें, लेट ना खाएं और घर के किचन के पास में बैठ करके खाना खाइएगा, बहुत ज़्यादा दूर बैठ करके खाना ना खाएं, इस बात का ध्यान रखिएगा। छोटा सा उपाय है बट करके देखिएगा, बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। घर के किचन के अंदर बैठ करके भी आप खाना खा सकते हैं, उसमें भी कोई नुकसान आपको नहीं होगा। उम्मीद करूंगा कि आप सभी का ये दिन शानदार जाएगा और इन छोटे-छोटे उपायों की मदद से आप अपने इस दिन को और भी ज़्यादा बेहतर बना सकते हैं। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पे जरूर से क्लिक करिएगा। कुछ भी पूछना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ भी समझना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहां पर कर सकूं। धन्यवाद।